कैसा रहा सफ़र?
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो ये जो मरे जा रही थी कि घर में राशन ख़त्म हो गया, पानी ख़त्म हो गया, बच्चों को बहुत याद आ रही, एकदम से याद आ रही। और जब घोंचू घर में घुसा है तो वेलकम वाला वीडियो कौन बना रहा है? फारूक की बेटी। वो पूछ रही है कैसा रहा सफ़र, और पिटारा ने कितना झूठ बोली है आगे वो भी दिखाऊंगी। मतलब हद होती है काम चोरी की। ये औरत कहाँ जाती है रातों को मुंह काला करने के लिए कि ये दोपहर में सो के उठती है, ये भी दिखाऊंगी। और झूठी कितनी बड़ी है ना, ये भी आप लोग देखो। बाकी घोंचू की इज्जत, दूर फिटे मुंह तेरे घोंचू, लानत है तेरे ऊपर मनुस। जहाँ इज्जत मिलती है वहाँ रहता नहीं है, और जहाँ पे इज्जत मिलती नहीं है वहाँ पे उठ उठ के आ जाता है, मुंह उठा उठा के आता है। लानत है तेरे ऊपर।
पापा मुझे पता है अभी आपने छोटी गाड़ी निकालनी है और अभी जाना है, काम करते करते शाम को आना है। हम लोग राशन भी खत्म हो गया था, हल्का हल्का ले रहे थे रोजा अंकल के साथ। तो
तो ये वाला क्लिप आप लोगों ने याद रखना है, सुन तो लिया ही है आप लोगों ने कि वो घर में घुसा है और उसका काम चालू कि छोटी गाड़ी लेना है, अभी जाओगे तो डायरेक्ट रात तक आएगा घोंचू, सोचो। और पिटारा का कोई अता पता नहीं है। बाद में आयत को भी ये प्यार किया, उठाया, उसको घुमा फिरा के लाया, चीज़ दिला के लाया, पूरी मार्केट करके आ गया, आधे से ज़्यादा दिन निकल गया। लेकिन पिटारा, पिटारा सो रही थी क्योंकि रात भर वो टैक्सी की तरह इस पे निकलती है ना, सवारी पे, इसके लिए। अच्छा, अभी अलग क्लिप में इसने क्या बोला कि पापा आप सुबह से जाएंगे तो शाम तलक आएंगे। अब पिटारा आगे क्या बोलेंगी वो भी सुनना, और उसके बाद में रियलिटी क्या है ना वो भी सुनना।
फिलहाल अभी हमारा नाश्ता लग गया। नाश्ते में पापा बाहर से छोले ले आए थे, सिवैयाँ, कलेजी और पराठा है, और ये हमारे पास नान है।
ये है घोंचू की इज्जत। वहाँ पे अंडे बन के मिल रहे थे, नाश्ता घर का बना हुआ मिल रहा था, हाथों की रोटी मिल रही थी। और यहाँ पे मैंने जैसे कि दो वीडियो से बता रही हूँ ना कि रोज़ सुबह में छोले हिलाते हिलाते लेके आ जाता है। अब जाहिर सी बात है भाई, पूरा दिन वो अम्मा और बच्चे काम कर रहे हैं, अब जाहिर सी बात है सुबह सुबह उठ के इसके लिए नाश्ता तो बनाएंगे नहीं। ये काम बीवी का होता है जो कि मोटी से होता नहीं है। मोटी पूरी रात तो मुंह काला करने में लगी रहती है, सुबह में आके सोती है, तो कहाँ से नाश्ता बना के। नाश्ता छोड़ दो, ये घोंचू को अगर जहर भी खाना होगा ना तो पिटारा अपने हाथ से नहीं देंगी, बोलेंगे उठ और खा ले। इतनी तो वो बेगैरत और काम चोर औरत है।
घर में घुसा नहीं के छोले आना चालू, बाहर का नाश्ता लेकर आया, खा रहा है। ये इसकी इज्जत है, ना कोई साथ में खाने वाला है, ना कोई इसके साथ में बैठने वाला है। और वहाँ पे देखा था आप लोगों ने कैसे कौसर साथ में बैठ के खा रही थी, कैसे नाश्ता ला के परोस के देती थी। उसको बोलता है लस्सी बना के दे मुझे। यहाँ पे बोल है तेरी औकात, तेरी औकात क्या है ना वो दिख गई, बेशरम। और फिर मुस्तफ़ा को लेके मार्केट गया, पूरा राशन लेके आया। ये काम किसके होते हैं? औरतों के। चलो अगर हस्बैंड जा भी रहा है साथ में तो बीवी जाती है ना, बीवी को पता होता है सारा कुछ कि क्या लेना है क्या नहीं। लेकिन इसके घर में औरत ही गोंचू है तो फिर वो पांडे का जाके मतलब क्या है ना। शर्म तो आती नहीं है पिटारा को, पूरी रात मुंह काला करवाती है, पूरा दिन सोती रहती है, और उठेंगी तो ऐसे जताती है जैसे पता नहीं महारानी कौन सा बड़ा तीर मारी है, बेशरम कहीं की।
अम्मी आज मेरे फेस पे थोड़ी चमक आ गई है।
हाँ, सारे सारे आ गया ना इसीलिए चमक हाँ, इसीलिए सारा।
आपका आपका दामाद आ गया इस वजह से।
ओहो, दामाद के अलावा तुझे सारे मर्द पसंद है, जीजा पड़ोसी ये वो, और दामाद के आने से तेरे मुंह पे चमक आ गई। अच्छा पिटारा, इतनी खुशी थी हस्बैंड के आने की तो उठी क्यों नहीं सुबह में? हाँ शाम को तू जाके सो के उठी है, तेरा मनुष्य जैसा चेहरा देख के ही समझ में आ रहा है तू अभी अभी सो के उठी है, और तेरे चेहरे पे वो गोचू के लिए चमक आ गई। मस्त जोग मारी तूने। और अम्मा क्या बोल रही है? हाँ वो नहीं था ना, सारा सारा दिन रूम में बैठी रहती थी। पिटारा भी हाँ क्या करूं, इतने सारे काम थे लेकिन मैं बोल नहीं सकती थी ना, और इनके बिना तो इसका दिल ही नहीं लग रहा था, इसके लिए बेचारी पूरा पूरा दिन रूम में पड़ी रहती थी। देखे हमने तू कितना देर रूम में पड़ी रहती थी, कभी वकार आ रहा है रात रुकने, कभी कोई आ रहा है, कभी कोई आ रहा है। तुझे क्या लगता पब्लिक बेवकूफ है? ना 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 ना, बिल्कुल भी नहीं। यही चमक तेरे चेहरे पे पिछले साल जब असगर आया था ना तब भी यही चमक थी, और यही चमक अभी भी दिख रही है। साफ नजर आ रहा है कि तू है ना इसलिए खुश है कि देखो गोचू जाके आ गया, तूने दूर फिटे मुंह तेरे करके बैठ गई और पकड़ी भी नहीं गई, इसलिए तू खुश है। इसलिए खुश नहीं है कि गोचू आया है। गोचू से अगर तू इतने प्यार करती ना तो ये मुंह काले कर करके नहीं बैठती इतने के साथ में। तो ये तो तू बोलना ही मत कि गोचू के वजह से तेरे चेहरे पे चमक आई है। और जब तुझे इतना एहसास है कि हस्बैंड के ना होने से मुंह की चमक चले जाती है, तो ये माँ को क्यों तूने बेवा की तरह रखी हुई है अकेले? हाँ आई बड़ी तू, आ, अब्बा को तो तूने कैसे वैसे करके मना ली, बेटे लोग को गाली दे दो, बेटियों को गाली दो, सारा कुछ करो फिर बुलाऊंगी, ये सारा कुछ करके तूने मना ली।
लेकिन उससे पहले तो तेरा इरादा यही था ना कि तू दोनों को अलग करना चाहती थी। और अम्मा तो भाई यही बड़ी मतलब पैसे की भूखी, कभी बोलती है Dilbar के घर पे छोड़ दो, कभी बोलती है जो बहन है इसकी उसके इधर छोड़ दो। लेकिन हस्बैंड की इसको याद नहीं आती, बेटी का मुंह उतर जाता है, बेटी रूम में अकेली बैठी रहती है। और इनको देखो बिना हस्बैंड के इनका मुंह पे बराबर चमक है, इनका मुंह नहीं उतरता। तो पिछली बार भी जब मैंने शाहरुख की अम्मी की पिक्चर ये वीडियो देखी थी ना, तो उसमें वो बता रही थी कि मैं जा रही हूँ, आपा का कपड़ा टेलर को देना है। और ये आज की वीडियो में भी पिटारा बता रही थी कि जो खाला है ना वो जाके अम्मी का कपड़ा टेलर को दे देंगी। तो मतलब घर का काम अम्मी कर रही है, कपड़े खाला सिलवा रही है, सारा कुछ दूसरे तेरी माँ की जिम्मेदारियाँ उठा रहे हैं, तो तूने सिर्फ और सिर्फ नौकरानी बनाने के लिए अपनी माँ को अपने पास में रखी हुई है क्या? हाँ, तू तो बोल रही थी कि कश्मीर से आने के बाद में अम्मी के पैरों का ऑपरेशन होगा, सोनोग्राफी होगी, ये होगा वो होगा, अभी तक के तो कुछ नहीं हुआ। पैर का ड्रामा था क्या? सलमा के पास में गई थी इसके लिए ड्रामा किए थे? अल्लाह करे सच में फिर वो तकलीफ हो जाए तेरी माँ को, अगर के तुम लोगों ने झूठ मूठ का ड्रामा किए थे तो। लानत है तुम लोगों के ऊपर, ऐसे ऐसे ड्रामे करते हो। सऊदी में उसके पैर में इतना दर्द था कि लोग बोल रहे थे डंडों से मारे उसको, और यहाँ आने के बाद में सारा दर्द गायब। सऊदी में अम्मा थी तो तेरी आंखों में इंजेक्शन लग रहे थे, अम्मा आने के बाद में तेरी आंखों की रोशनी सही हो गई। अरे तुम लोग कितने ड्रामे करोगे, खुदा के खौफ से डरो, बेशर्मो।
तो जैसे अभी आए हैं तो पूरा दिन अभी रेस्ट किया, अभी हम बाहर निकलेंगे। और ये देखो
सुना आप लोगों ने जो क्लिप मैंने बोली थी कि इसको ध्यान में रखना, तो उसमें मुस्तफ़ा ने क्या बोला कि अभी सुबह से जो जाएंगे तो शाम हो जाएंगी आने के लिए, क्योंकि बहुत सारे काम करने हैं, है ना। उसने ये बोला अपने बाप के लिए। ये क्या बोल रही है, पूरा दिन रेस्ट किया है, अब हम बाहर जाएंगे। और आगे वाली क्लिप में देखना कि कितना गोचू ने रेस्ट किया है। इतनी ये मक्कार और झूठी औरत है ना। तू अभी सो के उठी है, तू सुबह में मुंह काला करके आने के बाद में सोई है ना, तो तू रेस्ट करती रही है पूरा दिन। गोचू जो सुबह से निकला है ना तो तेरे साथ में घर में घुसेगा, तो तू इतना झूठ तो मत बोल कि पूरा दिन रेस्ट किया है, अब चलते बाहर, मनहूस झूठी कहीं की।
इतने सारी प्रॉब्लम्स थी, मोटर ख़राब हो गई, उसके साथ पानी का इतना हमें मसला था और हमारी वॉशिंग मशीन जल गई, उसका इतना मसला था। मतलब जब से ये बारिश हुई है ना तब से ये सारी प्रॉब्लम थी जो कि हमने वीडियो में कुछ भी नहीं बताया कि ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है, ताकि ऐसा किसी को भी ना लगे कि जैसे मेरे हस्बैंड गए तो पीछे मैं सारी ये प्रॉब्लम लेके बैठ गई हूँ। तो।
चलो बोल रही है मैंने किसी को भी नहीं बताया, वीडियो में नहीं बोला मैंने। आई याद है आप लोगों को कल की वीडियो में ही ये छत पे बैठी थी तभी बता रही थी कि हमारी वॉशिंग मशीन ख़राब हो गई है। फिर मुस्तफ़ा बता रहा था हमारी वो जो टेरिस की जो लाइट है वो ख़राब हो गई है। फिर इतने पानी के डब्बे बताई कि पानी ख़त्म हो गया है और राशन ख़त्म हो गया है। सारा रोना तो रो ली इसने और बोल रही है हमने वीडियो में इसके लिए नहीं बताया कि हस्बैंड को लगेगा मैं उनको तंग कर रही हूँ और व्यूअर्स को लगेगा कि वो अपनी हस्बैंड वाइफ के पास में गया है तो ये बार बार सुना रही है।
अरे पिटारा सुना तो ली और बोल रही है कि मैंने नहीं सुनाई। कितना झूठ बोलेंगी, तेरे मुंह पे लानत बरस रही है, लेकिन तू है कि सुधरने का नाम ही नहीं ले रही है। कितनी झूठी और मक्कार है भाई। मतलब दस दिन के लिए भी गोचू नहीं गया, तेरा काम अटक गए। हाँ, और वहाँ पे जो कौसर इतने इतने महीने अकेले रहती है तो तेरा बाप जाता है वहाँ पे उसकी हेल्प करने के लिए, उसको देखने के लिए। खाली तू ही जिम्मेदारी है उसकी, गोचू की। कौसर जिम्मेदारी नहीं है। वो जाने से पहले ही टिकट करा लेता है कि आना भी है वापिस। और तेरे पास में रहता है तो कोई पीरियड्स नहीं रहता है ना उसका कि मुझे इतने इतने टाइम के बाद में चले जाना है कौसर के पास, तब तो टिकट रिटर्न करा के नहीं आता वो तेरे पास। तो रोना धोना तो तू कर लेती है, सिंपत्ति ले लेती है, फिर बोलती है नहीं मैं सिंपत्ति नहीं लेती। झूठी कहीं की मक्कार औरत। और एक बात बताऊं कि ये वॉशिंग मशीन ख़राब हो गई, ये ख़राब हो गया, वो ख़राब हो गया ना, ये सारा कुछ जानबूझ के कर रही है, क्योंकि अब नवे घर में जाना है ना इसको, तो इसको वहाँ पे सब नया लेना है ना, इसके लिए सारा कुछ ख़राब हो गया। सोचो ना, इतने टाइम से नहीं ख़राब हुआ, जैसे ही गोचू गांव गया ना, घर में सब सामानों ने ना आ, मतलब खुद की खुशी करके ख़त्म हो गए कि गोचू गया तो हम ही मर जाते हैं। वाह पिटारा वाह, क्या गेम खेलती है।
ये कुछ ही दिन के यहाँ पर मेहमान है, फिर हमें अपने घर जाना है।
जाना नहीं है पिटारा, निकाला जा रहा है तुझे वहां से। तो ये तो तू बोल मत के जाना है, तू खुद की खुशी से नहीं जा रही है, मजबूरी में तुझे जाना पड़ रहा है, क्योंकि तेरी पोल पट्टियां यहाँ पे भी खुल गई है। और बार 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 ये सारा कुछ बोलना ताकि लोग इसको गिफ्ट भेजे। आज तो इसने केक भी बताई कि देखो घर की खुशी में ना मुझे गिफ्ट आ गया, केक आ गया। तो ये हिंट दे रही है कि देखो मैंने घर ले ली हूँ ना, तो सब जने गिफ्ट भेजो, फंड भेजो कि हम पैसे भेज दे रहे, तुम अपनी मर्जी से ना अपनी खुशी से ले लेना। तो ये सारा कुछ ये जो छोटी छोटी ये जो गेम खेलती है ना भिखारन भीख मांगने के लिए, ये सारा इसने पहले वाले घर के टाइम पे भी की थी। मैं घर शिफ्ट कर रही हूँ, घर शिफ्ट कर रही हूँ, और लोगों ने भर भर के गिफ्ट भेजे थे। और अभी क्या कर रही है देख लो आप लोग, वो घर छोड़ के जा रही है। और ये जो घर में जा रही ना उसमें भी ये रहने वाली नहीं है, देख लेना आप लोग। और पिटारा ने क्या की, अम्मी को और तैयबा को भी साथ में ले ली। तैयबा को ले नहीं रही थी, इसका मुंह उतर गया तो फिर इसको लेना पड़ा। और उसको जाने का था इन लोगों के साथ में, जहाँ भी ये शॉपिंग करने जा रही थी ना, इन लोगों के साथ में जाने का था। लेकिन इसने क्या की ना, Dilbar Babar के यहाँ तैयबा को छोड़ दी और क्या बोली, मैं शॉपिंग करने के लिए जा रही हूँ। और क्या ली इसने शॉपिंग में, चुड़ैल वाले चैनल के लिए कुछ सामान, जो कि भूतिया था, सारा कुछ सामान इसने भूतिया सामान ली। और उसके बाद में फिर मतलब कि तू तो नॉर्मल सी शॉपिंग करने के लिए जा रही थी तो फिर तैयबा को क्यों नहीं लेके गई? जाहिर सी बात है तू कहीं और जा रही है शॉपिंग के बहाने, अबाया भी तो पहनी है ना ताकि सीसीटीवी में ना आ जाए तू। तू जब होटलों में जाती है तभी तो अबाया पहनती है, ऐसे तो तू नंगी घूमती है, जब तो तू अबाया नहीं पहनती है। तो तैयबा को ना लेके जाना, अबाया पहनना, थोड़ा सी सामान लेके रात को वापस आना, ये सारी चीज़ें है ना साबित करती है कि ये टैक्सी है ना पैसेंजर लेने जा रही थी, बेशरम कहीं की।
अस्सलाम वालेकुम। और सुनाओ कैसा टाइम गुजरा? <laughs> अच्छा रहा टाइम। देखो कि हमने
सारा गले वले भी मिल लेती, हाँ गले भी मिल लेती, सिर्फ हाथ मिला के दिखा रही है, गले भी मिल लेती ना, थोड़ी पप्पी जप्पी भी कर लेती और व्यूज आते। ये छिछोरे पने से ही तो व्यूज आते हैं तुझे, शर्म नाम की तो तेरे अंदर चीज नहीं है। बाकी ये जो अभी हाथ मिला के मिल रही हो ना, अस्सलाम वालेकुम ऐसे करिए, कैसा रहा टाइम, हाँ सब अच्छे है, अच्छा कैसा टाइम गुजरा, कौसर अच्छी है, मामू अच्छे, जैसे इसने तो कॉल पे बात ही नहीं की होगी, जानबूझ के ड्रामे करके दिखा रही थी। जबकि ये तो सारा कुछ यहीं से बैठे बैठे उसको चौबीस घंटा कॉल पे रह के ये मत करना, ये करना, ये मत करना, ये करना, सब कर रही होगी, लेकिन बेशर्म की तरह बोल क्या रही है, मैंने कॉल नहीं की, सिर्फ कुछ पूछना होता था ना तभी मैं कॉल करती थी, वरना मैं इनको परेशान नहीं करती थी। इतने काम थे यहाँ पे, वो बताओ ना, सच सच बोलो ना, मैंने कॉल की थी आपको? गोंचू बोल रहा बैल की तरह मुंडी हिला के, नाय। अरे पिटे मुंह तेरे पिटारा, तेरे को क्या लगता है तू वो बोलेंगी कोई भी बातें और लोग सच मान लेंगे? तू कितनी बड़ी झूठी और मक्कार औरत है ना, हमें पता है। बाकी जो मुस्तफ़ा ने बोला कि पापा अब जा रहे हैं तो पूरा दिन काम है इनको, वो देख लो। दूसरा इसने क्या बोली कि पूरा दिन आराम कर लिए अब बाहर चलते हैं, वो वाला सीन देख लो। और जिसके अंदर अभी ये गाड़ी में बैठ के उससे हालचाल ले रही है, ये सीन देख लो। तो ये जब गोचू आया है ना, सुबह से गोचू आया, ये अब मिल रही है गोचू से, और बोली क्या पूरा दिन रेस्ट कर लिया या बाहर चलते हैं? तो गोचू तो था ही नहीं पूरा दिन घर पे, तो रेस्ट कैसे कर लिया? तो यहाँ से देख लो इसका झूठ पकड़ा जाता है कि ये कितनी दोगली और झूठी औरत है, मक्कार औरत।
फोन किया, एक दफ़ा भी मैंने इनको डिस्टर्ब नहीं किया। हालांकि
ऐसे जताती है, फिर तो कौसर को भी इसको फोन करना चाहिए, लाइट खराब हो गया, नलका खराब हो गया, छत टपक रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, इसका भी तो फर्ज बनता है ना इन लोगों के बोलने के मुताबिक। कौसर वाइफ है ना, तो वो तो नहीं करती फोन, उसकी जिम्मेदारी उसके माँ बाप उठा रहे हैं, इनके बकौल उसकी जिम्मेदारी उसके माँ बाप उठा रहे हैं ना, तो इसका भी तो यार है ना, यहाँ पे Dilbar है, साथ में अम्मा नौकरानी रह रही है, तो ये कौन सा एहसान जता रही है कि मैंने फोन नहीं की? एहसान की क्या? कौसर भी तो नहीं करती है ना।
ये नौकर है तेरा, दलाल है तेरा, इसीलिए इतना एहसान जता रही है कि मैंने फ़ोन नहीं की। लानत है तेरे ऊपर। अब इसको घर छोड़ने का है और सारी नवी चीज़ें चाहिए ना, इसके लिए सारा कुछ ड्रामा कर रही है। बाकी डीडी दल्ला है, Dilbar है बेगैरत, और इसकी माँ है और अत्ता भाई है जो हर एक काम करके देने के लिए तैयार थे, इसका भी काम कर देता, मेरे को लगता है करता ही होगा, जब तो इतना कड़क नौकर बन के बैठा है इनका। इतने सब जने होने के बावजूद भी एहसान जता रही है कि मेरा इतना काम था लेकिन मैंने इसको फ़ोन नहीं की। दूर फिटे मुंह तेरे मनुष्य औरत।
ये वाला पहनूंगी और ये गले में ना ये ये यहाँ
बच्चों की हालत देखो, दोनों बच्चियों के बाल ऐसे बिखरे हुए हैं, सुबह से रात हो गई। बच्चों का नहाना धोना, खाना पीना, बाल बनाना, उनकी केयर करना, वो सब तो इसको याद ही नहीं आता है। और ये रोज जाएंगी, कभी आ, कोई ज्वेलरी कब उठा के लाती है, कभी कोई ज्वेलरी उठा के लाती है। और ये बोल क्या रही है कि मैं ये सारा कुछ शूट करने के लिए लेकर आई हूँ। तो ये कौन सी मतलब शूटिंग कर रही है भाई तू? और बोल भी रही है कि मैं ऐसे तैयार होंगी कि मुझे मज़ा आ जाएगा, मैं इंजॉय करूँगी। तो तू क्या इंजॉय करेंगी इतना रेडी होके, वो तो मुझे पता है। तो थोड़ी सी शर्म कर, थोड़ा बच्चों पे भी ध्यान दे दे। मोटी संडी जब देखो जब सजने संवरने में सोने में लगे रहती है, थोड़ा सी बच्चों पे भी ध्यान दे दे, बेशर्म कहीं की।
ये तो सितारा के आसमान पे मैं बहुत ही खूबसूरत से एक लुक क्रिएट करने वाली हूँ, तो बस उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट भी है कि मैं सितारा के आसमान पर ये वाला लुक क्रिएट करने वाली हूँ।
तो जैसे ही गोचू आया, ये गई सारा अपनी अय्याशी का सामान लेकर आई। इसको बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है कि मुझे वीडियो बनाना है डॉलर कमाने के लिए, और जाके फटाफट से सामान लाई, पहन पहन के दिखा रही है कि देखो मैं ऐसे तैयार होंगी, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, ये वो ब्ला ब्ला। तो कल की वीडियो में मैंने बोली थी कि ये वीडियो आ, कल की है, हो सकता है कल की वीडियो में आ जाए कि इसने मुहर्रम मनाई है, लेकिन आज ये वाली वीडियो में भी नहीं देखने को मिला कि इसने मुहर्रम सेलिब्रेट की है। कहीं से कुछ भी इनके घर में ऐसी एक्टिविटी नज़र ही नहीं आई कि इन लोगों ने मुहर्रम भी मनाया है। मतलब ये बात मेरे को समझ नहीं आई। तो पिटारा तुझे सारी अय्याशियाँ याद रहती है, है ना, सारी अय्याशियाँ याद रहती है। और तू सोचती है इंडिया के मैं जो नॉन मुस्लिम के जो त्यौहार है वो सारे सेलिब्रेट करूं, विश करूं, तो ही मेरा चैनल चलेगा, तो ही मैं अच्छी लगूंगी, है ना। और खुद के जो त्यौहार रहते हैं उनको तू इग्नोर करती है, तू दिखाती ही नहीं है, तू मनाती ही नहीं है, तो तू क्या समझती है अपने आप को? शर्म आनी चाहिए उन मुस्लिमों को, उन मुस्लिमों को शर्म आनी चाहिए ऐसी घटिया औरत को जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं, जो अपने मुसलमान के एक त्यौहार भी नहीं बताती है और ना मनाती है।
बिल्कुल मनाना चाहिए नॉन मुस्लिम के त्योहारों को भी सेलिब्रेट करना चाहिए, और नहीं भी किए तो कम से कम बधाई तो देना ही चाहिए। लेकिन अपने त्यौहार को, जो मुस्लिम त्यौहार है उनको छोड़ के, जैसे कि अगर नॉन मुस्लिम भी है ना तो वो लोग खुद के भी त्यौहार दिखाते हैं, दूसरे के भी त्यौहार में खुश होते हैं, लेकिन इसने तो खुद के त्यौहार छोड़ ही दिए। इसको लगता है ना कि इंडिया वाले मुस्लिम त्यौहार नहीं मनाते, उनको पसंद नहीं करते, लेकिन इसकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। जैसे कि मैंने पहले भी ये बात की हूँ कि इसकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। यहाँ पे हर एक त्यौहार एक साथ मनाया जाता है, सब एक दूसरे के त्यौहार में खुश होते हैं, लेकिन ये घटिया औरत की तो सोच ही गंदी है। पता नहीं वहाँ वाले ने इसको क्यों रख के बैठे हुए, क्यों इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लेता, मेरे तो ये बात समझ नहीं आती। बस मेलवी तीन दिन से एक ही कपड़ा पहन के घूम रही है, कोई त्यौहार जो मुस्लिम का होता है कोई त्यौहार नहीं दिखाती है। जबकि Dilbar ने अपने मुंह से बोला था कि मैं कल मुहर्रम है तो मैं देग बनाने वाला हूँ, बनाया नहीं बनाया, मैंने उसका वीडियो अभी तक नहीं देखी हूँ, मैं देखूँगी। तो मैं देग बनाने वाला हूँ, ये करने वाले वो करने वाले, लेकिन इसको देखो जाहिल औरत को कि बिल्ली का ये छठी मनाने बैठ गई थी। हर एक चीज़ को सेलिब्रेट करती है लेकिन मुस्लिम त्योहारों को बिल्कुल भी सेलिब्रेट नहीं करती है, घटिया औरत। और ये सारा कुछ करती है और फिर बाद में जो आ, इसके जो सपोर्टर है वो बोलेंगे इसको कुछ भी ना बोलो, ये जो करे वो सही है। फिर इसके व्यूज़ भी तो वैसे गिर रहे हैं ना, फिर रोना भी बहुत आता है इसको। व्यूज़ गिर रहे हैं तो तलमल रही है, अब सोच रही है दूसरा वाला चैनल उठाऊं, ग्रो करूं, क्योंकि ये चैनल पे तो इसकी औकात लोगों ने देख ली है। आईब्रो कटा तो कभी बच्चे को ख़त्म कर, तो कभी आ, दूसरी वाइफ को जलील करवा, ये सारा कुछ कर कर के जो इसने आ, चैनल को ग्रो की थी ना, और जब हाँ आईब्रो कटवाई है ना तब जाके इसकी औकात पता चली है, तो पब्लिक ने इसको आईना दिखाई है। अब ये सोच रही है मैं दूसरे चैनल पे कुछ अलग करके और वो चैनल को ग्रो करूँगी, तो कुछ नहीं होने वाला पिटारा। तेरी लक बाई चांस बोलते हैं ना, तो लक लग गया था कौसर का तेरे को, समझी, तो तेरा चैनल ग्रो हो गया, वरना तेरी नाक देख, तेरा मुंह देख, और तू खुद कैसी है वो देख। एक घटिया तरीन औरत है जो दिन रात सिर्फ झूठ बोलती है, लोगों को आ, लोगों के साथ में फ्रॉड करती है, लोगों को अंधेरे में रखती है। इस तरह की तू औरत है, तो वो वजह से पब्लिक ने तेरे को आईना दिखाई है। और तेरे चैनल की है ना औकात है ना, तेरे को खुद को ही दिख रही है। मरे जा रही है एक साल से, डेढ़ साल हो गया है, मरे जा रही है डेढ़ साल से कि मेरे मिलियन करा दो, मिलियन करा दो। मिलियन छोड़ दे, वो चैनल पे लाख भी नहीं हो रहे थे तेरे, महीनों हो गए चैनल खोल के। खुद की औकात वहाँ पे जाके देख, बेशरम कहीं की। मैं तो इसके ऊपर लानत भेजती हूँ जो इतने त्योहार नहीं मनाती है ना, मेरे को तो जहर लगती है ये औरत, घटिया तरीन औरत। चलिए वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।